सो जनाब, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग allamaiqbal साहब का मास्टरपीस, उनका magnum opus, उनकी कमाल की किताब the Reconstruction of Religious Thought in Islam को डिस्कस कर रहे हैं। इसके ऊपर मैं ऑलरेडी दो videos बना चुका हूँ। पहली वीडियो में मैंने आपको इस किताब का इंट्रोडक्शन दिया था और जो हमारी पिछली वीडियो थी उसमें मैंने इसके lecture नंबर वन को कवर किया था। आज की वीडियो में हम lecture नंबर टू को कवर करेंगे, जो इस किताब का सबसे मुश्किल, सबसे डेंस चैप्टर है। बाय द वे, मुझे एक और न्यूज़ पता लगी ड्यूरिंग द वीक कि ये जो किताब है ये सऊदी अरेबिया में बैंड है, क्योंकि उन लोगों के मुताबिक इसमें कुफराना कलाम है, इसमें गैर शरई बातें हैं। मेरी ऑब्जर्वेशन के मुताबिक यूजुअली जब हाई इंटेलेक्ट की बात होती है, फलसफियाना बात होती है, तो people tend to get defensive in our part of the world, specially दीन को लेके, क्योंकि मौलाना हजरात ने दीन और मजहब को लेके हमारा जहन बिल्कुल माउफ कर दिया है, बिल्कुल बंद कर दिया है। वो बिल्कुल उसी तकलीदी सोच पर चल रहे हैं जिसमें there is no chance, there is no room for questioning. लेकिन दोस्तों, आप लोगों ने हमेशा याद रखना है कि doubt is the first step towards wisdom. इस तरह के जो तकलीदी लोग होते हैं वो अकल को ईमान का दुश्मन समझते हैं, क्योंकि ज्यादा पढ़े लिखे नहीं होते, ज्यादा Knowledge नहीं होती, वो Knowledge, इल्म और विजडम को एक्वायर करना शैतानी अमल समझते हैं। Can you imagine that? यही वजह है कि हमारे मुल्क में दीन और दुनिया को अलग-अलग करके देखा जाता है। एक सेग्रीगेशन है दीनी और गैर दीनी तालीम में। अब अगर आप सोचें तो गैर दीनी तालीम भी कुछ होती है। ये जो बायोलॉजी है, मैथमेटिक्स है, फिजिक्स है या बाकी साइंसेज है, ये दीन का ही तो हिस्सा है, क्योंकि ये नेचर से कनेक्टेड है। और कुरान में अल्लाह बार-बार कहता है कि इसके अंदर निशानी है, मेरी निशानी है, अगर तुम रिफ्लेक्ट करोगे, अगर तुम इनके बारे में सोचोगे तो तुम्हारे ऊपर कायनात के राज खुलते चले जाएंगे। एनीवेज, मैं आपको ये बात बता दूं कि this book is a work of genius, absolute genius. ये एक बहुत ही हाई इंटेलेक्ट की किताब है जिसको आपको पढ़ना भी चाहिए और समझना भी चाहिए। तो हम लोग थोड़ा सा रिकैप कर लेते हैं कि हमने पिछली वीडियो में क्या-क्या चीजें कवर की थी। हमने एसेंस ऑफ कुरान की बात की थी, जिसमें हमने डिस्कस किया था कि कुरान की तालीमात का असल मकसद क्या है। फिर हमने बेसिस ऑफ Knowledge की बात की थी, जिसमें हमने थॉट और इंट्यूशन को डिस्कस किया था। फिर हमने ग्रीक फिलॉसफी का कंपैरिजन किया था कुरान से, इमैनुअल कांट और इमाम गजाली के ऊपर बात की थी। और सबसे आखिर में हमने डिस्कस किया था मिस्टिक या फिर Religious Experience, यानी कि मजहबी तजुर्बा या मुशाहिदा। पहले चैप्टर के आखिर में Iqbal साहब कहते हैं कि ये जो mystic experience है या जो Religious Experience है, जिसको मजहबी तजुर्बा या मुशाहिदा कहते हैं, इसकी क्या गारंटी है भाई कि ये सच है? ये जो वजदान होता है, ये जो वही है, इसकी क्या रियलिटी है? तो वो कहते हैं कि आप इसको दो तरीकों से टेस्ट कर सकते हैं। एक है प्रैग्मेटिक टेस्ट और दूसरा है intellectual test. जो प्रैग्मेटिक टेस्ट है वो होता है प्रॉफिट्स के लिए। इसका कंक्लूजन ये है कि अगर किसी पैगंबर के ऊपर वही हुई है, उनके ऊपर अल्लाह का कलाम नाजिल हुआ है, तो उसका जो इम्पैक्ट होगा, उसका जो असर होगा उस कम्युनिटी के ऊपर, उससे पता लग जाएगा कि ये वही दुरुस्त थी या नहीं।
इसका एक बहुत ही बेहतरीन टेस्ट है हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो हमारे आखिरी नबी हैं और उनके ऊपर जो वही नाजिल हुई उसका इम्पैक्ट आज पूरी दुनिया में फैला हुआ है, जिसकी वजह से तकरीबन दो अरब के करीब मुसलमान मौजूद हैं पूरी दुनिया में। इसको Iqbal साहब ने इसलिए लिखा ताकि जो लोग जाली पैगंबर होने का दावा करते हैं आप लोग उनको पहचान सकें। जो दूसरा टेस्ट है वो है intellectual test, और वही टेस्ट इस चैप्टर नंबर टू का मेन टॉपिक है, जिसके जरिए हम इस मजहबी मुशाहिदे को, इस वारदात को क्रिटिकली एनालाइज करते हैं और नतीजा निकालते हैं कि ये दुरुस्त है या नहीं। इससे पहले कि मैं आपको ये lecture एक्सप्लेन करूं, let me tell you again कि ये इस किताब का सबसे मुश्किल चैप्टर है, but it is one great learning experience. Iqbal साहब की Knowledge, उनका विजडम, उनकी सोच की डेप्थ का असल पता लगता है इस चैप्टर को पढ़ के। It is complicated yet a breathtaking work of genius. इसमें हम कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस करेंगे, जैसे कि खुदा के वजूद का प्रूफ। सो वो लोग जो atheism पे बिलीव करते हैं, जो atheism की तरफ टिल्टेड हैं, वो इस lecture को जरूर सुनें। दूसरा है कॉन्सेप्ट ऑफ Time, ये भी बहुत इंटरेस्टिंग है। तीसरा है तकदीर का कॉन्सेप्ट। आज वंस एंड फॉर ऑल मैं ये तकदीर का मामला आप लोगों के लिए सॉर्ट आउट कर दूंगा। चौथा है critique on physical sciences. Basically यही इस चैप्टर का मेन आर्ग्यूमेंट है, जिसमें Iqbal साहब जो मॉडर्न साइंसेज है उसके ऊपर क्रिटिक करते हैं, और तनकीद बराए तनकीद नहीं बल्कि बहुत ही सॉलिड लॉजिकल क्रिटिक। एक और अजीम कॉन्सेप्ट मैं आपको समझाऊंगा जो कि है कॉन्सेप्ट ऑफ कुन, यानी कि कुन फ़ायाकून। चलें जी, रेडी हो जाएं, कंसंट्रेट कर लें, हम लोग अपनी जर्नी को स्टार्ट करते हैं। इसको आपने बहुत ही गौर से सुनना है। इस चैप्टर के आगाज में एग्जिस्टेंस ऑफ God के हवाले से जो तीन बुनियादी कॉन्सेप्ट्स हैं उनको Iqbal तनकीद का निशाना बनाते हैं, जिसमें से पहला है कॉस्मोलॉजिकल, दूसरा है टीलियोलॉजिकल और तीसरा है ऑन्टोलॉजिकल। कॉस्मोलॉजिकल आर्गुमेंट को हम लोग उर्दू में कहते हैं इल्लती, यानी कि कॉज एंड इफेक्ट से रिलेटेड। टीलियोलॉजिकल को कहते हैं मकसदी, जो किसी भी शय के पर्पस से रिलेटेड होता है, और ऑन्टोलॉजिकल को कहते हैं वजूदियाती, जो किसी भी शय के वजूद यानी कि एग्जिस्टेंस से रिलेटेड होता है। कॉस्मोलॉजिकल आर्गुमेंट के मुताबिक हर शय के पीछे कॉज एंड इफेक्ट होता है, यानी कि इल्लत और मालूल। इल्लत यानी कि कॉज और मालूल यानी कि इफेक्ट। इस नजरिए के मुताबिक क्योंकि हर चीज के पीछे कोई ना कोई कॉज होती है, इसीलिए इस कायनात के पीछे भी एक कॉज है, और वो कॉज है खुदा। Iqbal साहब इसको बिल्कुल रद्द कर देते हैं, क्योंकि अगर आप इस कॉज एंड इफेक्ट के सिलसिले को पीछे लेके जाएं तो आप एक पॉइंट पर आके रुक जाएंगे, there will be a full stop. इसको आखिरी इल्लत या इल्लत ऊला कहते हैं, यानी कि last cause. But what is the cause behind this effect? इसका इस आर्ग्यूमेंट के पास कोई जवाब नहीं। अच्छा, Iqbal साहब के इस दलील के ऊपर दो बुनियादी एतराज हैं। एक तो ये कि अचानक एक पॉइंट पर पहुंच के आप किसी भी चीज को इल्लत ऊला यानी कि अल्टीमेट कॉज कैसे करार दे सकते हैं? ये तो जो कॉज एंड इफेक्ट का जो कानून है ये इसके बिल्कुल मुनाफी है, दिस गोज अगेंस्ट इट, लिहाजा दिस इज नॉट ट्रू।
दूसरा एतराज़ यह है कि इल्लत और मालूल यानी कि कॉज एंड इफेक्ट दोनों का इन्हिसार एक दूसरे पर है, ये दोनों एक दूसरे पर डिपेंडेंट है। अगर आखिरी कॉज इफेक्ट के बगैर है और ये जो आखिरी कॉज है ये इस आखिरी इफेक्ट के ऊपर डिपेंडेंट है, इसकी मोहताज है, तो इस इफेक्ट के ना होने की वजह से ये जो कॉज है ये खुद लिमिटेड रह जाती है और ऐसी लिमिटेड हस्ती, ऐसी महदूद हस्ती कभी भी खुदा नहीं हो सकती। इनफैक्ट एक और तनकीद इस दलील के बारे में उनकी ये है कि मतनाही की नफ़ी से यानी कि फाइनाइट की निगेशन से उसको डिनाई करके आप ला मतनाही तक पहुंचना चाहते हैं, यानी कि फाइनाइट को निगेट करके आप इनफाइनाइट तक पहुंचना चाहते हैं। सिंपल सी बात है कि आप फाइनाइट को रिफ्यूज करके, उसको निगेट करके, उसको डिनाई करके एक हस्ती जो इनफाइनाइट है उसको कैसे पहुंच सकते हैं? That's not possible. अच्छा जनाब, ये जो टीलियोलॉजिकल आर्ग्यूमेंट है ये ये कहता है कि ये जो यूनिवर्स है ये इतनी मैनेज्ड है, इतनी डिसिप्लिन है, हर चीज़ अपने हिसाब से मूव कर रही है, हर चीज़ में नज्म व ज़ब्त है, इसके पीछे कोई ना कोई तो हस्ती मौजूद है। यानी कि ये जो दुनिया है, ये जो कायनात है, इसके पीछे कोई ना कोई गैर मामूली जहन ज़रूर मौजूद है। इसके ऊपर क्या ही कमाल आर्ग्यूमेंट प्रेजेंट किया है Iqbal साहब ने। वो कहते हैं कि ये जो टीलियोलॉजिकल आर्ग्यूमेंट है ये क्रिएटर यानी खालिक की बजाय एक प्लानर का तसव्वुर पेश करता है, जिसने मादे यानी मैटर को बनाया और उसके बाद उसे अरेंज करके इस दुनिया को क्रिएट किया। यहां पर वो एक जबरदस्त बात लिखते हैं, the designer regarded as external to his material must always remain limited by his material. यानी कि एक प्लानर, एक डिजाइनर, एक सना जो अपने बनाए हुए मटेरियल यानी मवाद से अलहदा तसव्वुर किया जाएगा, उसे अपना ही तख्लीक किया हुआ, अपना ही क्रिएट किया हुआ मैटर महदूद कर देगा, लिमिटेड कर देगा। So the logic is that creator is not something external to the world. तीसरा आर्गुमेंट खुदा के वजूद के हवाले से है ऑन्टोलॉजिकल, जिसे दलील वजूदी कहते हैं। इसमें Iqbal साहब डेकार्ट की एग्जाम्पल देते हैं और कहते हैं कि जब कोई सिफ्त किसी शय के तसव्वुर में शामिल हो तो ऐन मुमकिन है कि वो सिफ्त इस शय में मौजूद होगी। अब खुदा के तसव्वुर में वजूद की सिफ्त शामिल है, इसीलिए ये कहना गलत नहीं होगा कि खुदा है। यहां पर मैं आपको डेकार्ट की एक मशहूर स्टेटमेंट बताना चाहूंगा जो शायद आप लोगों ने जरूर सुनी होगी। उसने कहा था कि I think therefore I am, यानी कि मेरा वजूद इसलिए है कि जब मैं अपने होने के बारे में शक करता हूं तो मुझे अपने होने का एहसास पैदा होता है। इस आर्गुमेंट पे इमैनुअल कांट ने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग एतराज किया था, जिसको Iqbal साहब ने इस बुक में मेंशन भी किया है। कांट कहता है कि अगर मैं जहन में गुमान करूं कि मेरी जेब में तीन सौ डॉलर मौजूद हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वाकई में मेरी जेब में वो तीन सौ डॉलर मौजूद हों। इसीलिए Iqbal साहब कहते हैं कि ये जो टेलियोलॉजिकल और ऑन्टोलॉजिकल आर्गुमेंट्स हैं ये बेकार है, इनवैलिड है, इलॉजिकल है, क्योंकि किसी भी हस्ती के वजूद के तसव्वुर के बिना पर आप ये नहीं कह सकते कि ये हस्ती वाकई में हकीकतन मौजूद है।
अब दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट समझने वाली बात यह है कि ये जो सारे आर्गूमेंट्स हैं, ये क्यों फेल हो रहे हैं? इसकी बुनियादी वजह यह है कि ये फ़िक्र को एक ऐसी कुव्वत की हैसियत से देखते हैं, जो चीज़ों के ऊपर बाहर से, यानी कि खारजी तौर पर अमल करती है। It acts externally और ये सिर्फ़ तब कामयाब होंगे जब ये फ़िक्र और वजूद, यानी कि थॉट एंड बीइंग को एक ही चीज़ तसव्वुर करेंगे इन यूनिटी जैसे कि कुरान में साबित होता है। हमारी फ़िक्र हमारे वजूद से अलग नहीं है, बल्कि हमारे वजूद का हिस्सा है। असल में फ़िक्र और वजूद एक ही है, और ये बात तभी समझ में आ सकती है जब हम अपने एहसासात की ताबीर मजहबी तजुर्बे की रोशनी में करें, क्योंकि कुरान मजीद की तालीमात ही से वाज़ेह होता है कि कायनात में निशानियाँ हैं उस हकीकत की जो अव्वल भी है, आखिर भी, जो दिखाई भी देता है और निगाहों से ओझल भी है। यही इस लेक्चर का मेन एसेंस है, मेन आइडिया है, जिसमें Iqbal साहब ये कहते हैं कि अक्ल इस्तदलाली, यानी कि आप लॉजिकल इंटेलिजेंस के ज़रिए खुदा के वजूद को नहीं पहचान सकते। उसके लिए आपको अक्ल वजदानी, यानी कि इंट्यूशन का इस्तेमाल करना पड़ेगा। इस अक्ल वजदानी से, इंट्यूशन से जो हमें मालूमात मिलती है, उसको हम टेस्ट ज़रूर कर सकते हैं। इसके बाद Iqbal साहब बढ़ते हैं एक्सपीरियंस यानी तजुर्बे की जानिब। वो कहते हैं कि मुशाहिदा यानी कि तजुर्बा, एक्सपीरियंस जब Time ज़मान में अपनी गिरहें खोलता है, अनफोल्ड करता है अपने आप को, तो तीन मेन लेवल्स पर, तीन सतहों पर करता है। एक है मादी सतह पर, दूसरा है ज़िंदगी की सतह पर, और तीसरा है ज़हन व शऊर की सतह पर, यानी कि माइंड एंड कॉन्शियसनेस। मैटर से डील करती है फिजिक्स, लाइफ से डील करती है बायोलॉजी, और माइंड से डील करती है साइकोलॉजी। अब फिजिक्स के हवाले से वो बात करते हैं कि इसकी लिमिटेशन ये है कि वो सिर्फ मटीरियल वर्ल्ड यानी कि मादी दुनिया पर डिपेंड करती है। अगर कोई भी चीज़ फिजिकली मौजूद है तो उसके ऊपर लॉज ऑफ फिजिक्स अप्लाई होंगी। लिहाजा जो रूहानी वारदात होती है, जो वजदानी कैफियत होती है, जिसका ताल्लुक हमारे दिल से है, वो फिजिक्स के फ्रेमवर्क से बाहर है। यहाँ पर Iqbal सवाल करते हैं कि वो क्या अशिया हैं जिनको आप मादी दुनिया में देख रहे हैं। यकीनन जवाब होगा हमारे इर्द गिर्द की मारूफ अशिया, मसलन ज़मीन, आसमान, पहाड़, कुर्सी, मेज़ वगैरह। फिर सवाल करते हैं, आप दरअसल इन अशिया को किस नुक्ता निगाह से देख रहे हैं? जवाब होगा उनकी क्वालिटीज के जरिए। इसका मतलब यह होगा कि आपने उस चीज की ताबीर कर दी है। ये ताबीर किसी शय और उसके सिफात के दरमियान तमीज़ पर मुश्तमिल है, जो मादे का एक नजरिया है। यहाँ पर वो एक बड़ी ज़बरदस्त एग्जाम्पल देते हैं। बाज़ अशिया, रंग, आवाज़ वगैरह जिन्हें हम महसूस करते हैं, दरअसल हमारे ज़हन के अहवाल हैं और इस एतबार से वो फितरत से अलहदा हैसियत रखते हैं। लिहाजा इन्हें किसी मानों में भी मादी अशिया की सिफात करार नहीं दिया जा सकता। तो जब हम कहते हैं कि आसमान नीला है, तो इसका मतलब यह है कि हमारे ज़हन में आसमान नीले रंग की हिस्स पैदा करता है, वरना नीला रंग कोई ऐसी सिफत नहीं जो आसमान में पाई जाती है।
अब यहाँ पे सारा वो आर्ग्यूमेंट है जिसके मुताबिक कुछ फलसफी और साइंटिस्ट ये कहते हैं कि ये जो फिजिकल दुनिया है ये तो मौजूद ही नहीं है, ये तो हमारे जहन की पैदावार है। हम लोग जो परसीव करते हैं उसी को हम लोग ऑब्जेक्टिव रियलिटी तसव्वुर कर लेते हैं। अल्लामा कहते हैं कि ये जो वेस्टर्न साइंस की बुनियाद मटीरियलिज्म पर पड़ी है, इसको सबसे कारी ज़रब तो उनके खुद के साइंसदान एल्बर्ट आइंस्टाइन ने दी है, जिसने ऑलमोस्ट सारी न्यूटोनियन फिजिक्स को नल एंड वॉइड कर दिया, स्पेस और टाइम का नया कॉन्सेप्ट दिया in the form of theory of relativity. अब यहाँ पर Iqbal साहब दिखाते हैं कि मॉडर्न साइंस की, फिजिक्स की उनको क्या ज़बरदस्त समझ थी। वो बर्ट्रेंड रसल को कोट करते हैं, एल्बर्ट आइंस्टाइन की बात करते हैं, आइजैक न्यूटन की बात करते हैं, एब्सोल्यूट स्पेस एंड टाइम की बात करते हैं, अपने कॉन्सेप्ट ऑफ टाइम की बात करते हैं। सो इसको भी ज़रा देख लेते हैं। वो कहते हैं कि with Einstein space is real but relative to the observer. He rejects the Newtonian concept of an absolute space. The object observed is variable. It is relative to the observer. Its mass, shape and size change as the observer's position and speed changes. दोस्तों, अगर आपने आइंस्टाइन की थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी पढ़ी हो तो उसके मुताबिक स्पेस एंड टाइम जो है वो एब्सोल्यूट नहीं है, जिस तरह आइजैक न्यूटन ने कहा था, दे आर रिलेटिव। इसकी मिसाल आप कुछ यूं समझ लें कि अगर कोई भी चीज लाइट की स्पीड से ट्रैवल करती है तो वक्त यानी कि ज़मां उसके लिए रुक जाता है। इसी तरह कोई भी चीज अगर लाइट की स्पीड से बढ़ रही हो तो उसके लिए फासले कम हो जाते हैं, कॉन्ट्रैक्ट हो जाते हैं। अब सवाल ये बनता है दोस्तों कि Iqbal साहब ये फिजिकल साइंसेस की, मटीरियलिज्म की और इन साइंसदानों की एग्जांपल्स क्यों दे रहे हैं? वो बताना ये चाह रहे हैं कि जो अल्टीमेट कैरेक्टर ऑफ रियलिटी है उसको आप स्पिरिचुअलिज्म के बगैर समझ ही नहीं सकते, क्योंकि मटीरियल साइंसेस अपने आप के ऊपर तनकीद कर रही है आइंस्टाइन की शक्ल में। अगेन ये आर्ग्यूमेंट पिछले लेक्चर से कनेक्टेड है जिसमें हमने थॉट और इंट्यूशन की बात की थी। इनफैक्ट वो आइंस्टाइन की थ्योरी को भी क्रिटिक करते हैं। आइंस्टाइन की थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के हवाले से Iqbal साहब को कुछ मुश्किलात पेश आती हैं। वो कहते हैं कि अगर इस थ्योरी को एक्सेप्ट कर लिया जाए तो अनरियलिटी ऑफ टाइम को एक्सेप्ट करना पड़ेगा, यानी कि ज़मां का वजूद भी गैर हकीकी होगा, क्योंकि इस नज़रिए के मुताबिक ज़मां मकान की चौड़ाई, लंबाई और मोटाई के साथ इसकी चौथी जहत है, इसकी फोर्थ डायमेंशन है। उसके मुताबिक माजी को जैसे मुतअय्यन हकीकत दी जाती है, इसी तरह मुस्तकबिल को भी पहले से तयशुदा हैसियत में कबूल करना पड़ेगा। लिहाजा ज़मां एक आज़ाद तख्लीकी हरकत की बजाय यूं तसव्वुर किया जाएगा जैसे वो गुजर नहीं रहा या उसमें वाक़यात रूनुमा नहीं हो रहे, बल्कि वो रुका हुआ है, साकिन है और हम वाक़यात से दो चार हो रहे हैं। आइंस्टाइन का जो टाइम है, जो ज़मां है, वो ना तो बर्गसाओ का ज़माने खालिस यानी कि प्योर ड्यूरेशन है और ना ही ज़माने मुतसलसल है यानी कि सीरियल टाइम। अच्छा दोस्तों, ये जो सीरियल टाइम और प्योर ड्यूरेशन की बात है ना, सारी गेम इसी के अंदर छुपी हुई है। और ये जो कुन फ़याकून का कॉन्सेप्ट है ये भी आपको सीरियल और नॉन सीरियल टाइम से ही समझ आएगा।
Serial time my dear friends वही है जो हमारा नॉर्मल टाइम है। एक घंटे के बाद दूसरा घंटा, बारह बजे के बाद एक बजता है, सुबह के बाद दोपहर होती है, दोपहर के बाद शाम और शाम के बाद रात, और इसी तरह अगला दिन आ जाता है। ये है सीरियल टाइम। अच्छा जनाब, प्योर ड्यूरेशन यानी कि ज़माने खालिस बड़ा ही इंटरेस्टिंग लेकिन थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स कॉन्सेप्ट है। बर्गसों का यह ख्याल था कि साइंस किसी भी हकीकत को कुल्ली यानी कि in its whole in its reality समझ ही नहीं सकती, क्योंकि ये मुख्तलिफ अशिया को टुकड़ों में तोड़कर उसका जायजा लेती है, जिसकी वजह से साइंटिफिक कंक्लूजन यानी कि नतीजा जुज़वी तौर पर यानी कि पार्शियली सही होता है। उसका मानना था कि किसी भी फिनोमेना को समझने के लिए आपको वजदान यानी कि इंट्यूशन की ज़रूरत पड़ती है। ये एक ऐसा लम्हा होता है जिसमें माजी हाल के साथ चलता है। इसको कहते हैं लम्हा मौजूद यानी कि नाव। इसमें रियलिटी बराह रास्त आपके ऊपर जाहिर होती है और इसका सीरियल टाइम से कोई ताल्लुक नहीं होता। इसको समझने के लिए मैं आपको दो मिसालें देता हूं। एक तो है म्यूजिक की। जब भी आप कोई म्यूजिक सुनते हैं तो आप उसकी एक एक बीट तोड़ के नहीं सुनते, बल्कि आप पूरी मेलोडी को एंजॉय करते हैं। वो मेलोडी ही आपके लिए उस गाने की हकीकत बन जाती है। दूसरी मिसाल बहुत ही इंटरेस्टिंग है और वो है लाल रंग की। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि दुनिया में, कायनात में लाल रंग की कोई चीज नहीं होती? लाल रंग सिर्फ एक वेव मोशन है जिसकी फ्रीक्वेंसी है 400 बिलियंस पर सेकंड। अब अगर हम इस लाल रंग को बाहर से ऑब्जर्व करें और इसकी फ्रीक्वेंसी को काउंट करें 2000 पर सेकंड के हिसाब से, जो लाइट की स्पीड है, तो हमें इस लाल रंग को जांचने के लिए 6000 साल लग जाएंगे। क्या जब हम कोई लाल रंग देखते हैं तो हमें हजारों साल लगते हैं उसकी असलियत पहचानने के लिए? हमारे ऊपर तो एकदम से उसका कलर नमूदार हो जाता है। यही दोस्तों डिफरेंस है सीरियल टाइम और ड्यूरेशन में। इसी सीरियल टाइम और ड्यूरेशन में कुरान हकीम के दो अजीम कॉन्सेप्ट्स छुपे हुए हैं। एक है कुन फ़याकून और दूसरा है तकदीर। कुरान मजीद का है चैप्टर नंबर 25 और इसकी वर्स है 58 और 59। उस खुदा पर भरोसा रखो जो जिंदा है और कभी मरने वाला नहीं, उसकी हम्द के साथ उसकी तस्बीह करो। दोस्तों, किसी दिन तस्बीह का भी आपको सही मफहूम समझाऊंगा, लेकिन अभी इसी आयत को कंटिन्यू करते हैं। अपने बंदों के गुनाहों से बस उसी का बाखबर होना काफी है, वो जिसने छह दिनों में जमीन और आसमानों को और उन सारी अशिया को बनाकर रख दिया जो आसमान और जमीन के दरमियान हैं। फिर आप ही अर्श पर जलवा फरमा हुआ। रहमान इसकी शान किसी जानने वाले से पूछो। ये जो छह दिन इस आयत में बयान किए गए हैं ना, ये हैं ज़माने मुतसलसल यानी कि सीरियल टाइम। और ये छह दिन ज़मीन के छह दिन नहीं है, क्योंकि हमारे यहाँ दिन काउंट होता है अर्थ के एक सिंगल रोटेशन के ऊपर। ये एक डिवाइन डे की बात हो रही है जिसमें एक दिन हजारा साल के बराबर है।
दूसरी तरफ कुरान मजीद के चैप्टर नंबर 54 और वर्स नंबर 49 और 50 में अल्लाह फरमाता है कि हमने हर चीज़ को एक अंदाजे के मुताबिक पैदा किया और नहीं होता हमारा हुक्म मगर एक बार जो आंख झपकते ही में वाक़ हो जाता है। ये आंख झपकना दरअसल ज़माने खालिस है, यानी कि प्योर ड्यूरेशन, जो मैं आपको ऑलरेडी समझा चुका हूं। अब दोस्तों समझते हैं एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को, जो कि है तकदीर का, जिसको लोग बहुत ही हैवीली मिसअंडरस्टैंड करते हैं, इस नज़रिए को समझ ही नहीं पाते। अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि ज़माने खालिस यानी कि प्योर ड्यूरेशन में माजी हाल के साथ गुजरता है, इसी तरह मुस्तकबिल भी कोई ऐसा मरहला नहीं जिसे तय करना अभी बाकी है या जिसे हम अपने रूबरू मौजूद पाते हैं। दरअसल हम उसे इस सूरत में अपने रूबरू मौजूद पाते हैं जैसे एक ऐसा इम्कान जो मुमकिन है पूरा हो, मुमकिन है ना हो। ज़माने के इसी तसव्वुर को कुरान मजीद तकदीर का नाम देता है। Iqbal के नज़दीक तकदीर से मुराद दरअसल वो ज़माना है जिसके इम्कानात का इंकशाफ अभी होना है। इसे महसूस कर सकना मुमकिन है, लेकिन हिसाब व शुमार मुमकिन नहीं। अगली जो बात है ना, वो आपकी ज़िंदगी की शायद सबसे बड़ी लर्निंग है। Time regarded as destiny forms the very essence of things, यानी कि तकदीर ज़मां को अशिया का जौहर तसव्वुर करती है, यानी कि चीज़ों की रूह, उनकी क्वालिटी इज टाइम। जैसे कि कुरान का इरशाद है चैप्टर नंबर 25 वर्स नंबर 2 में, हमने ही हर शय पैदा की और हमने ही हर शय का मुकद्दर तय किया। Iqbal taqdeer के उस तसव्वुर के खिलाफ हैं जिसको आम ज़बान में किस्मत कहते हैं, जिसमें इंसान का माजी, हाल और मुस्तकबिल इब्तदा ही से तय हो गया है। अगर वक्त वाकई हकीकत है तो इसके नज़दीक सब लम्हात यकसा नहीं हो सकते। याद रखें, हर लम्हा तख्लीकी है जिसमें कोई भी नादिर चीज़ पैदा हो सकती है और इसके बारे में पहले से कयास करना बिल्कुल भी मुमकिन नहीं है। इसी हवाले से कुरान मजीद के चैप्टर नंबर 55 यानी कि सूरह रहमान की उनतीसवीं आयत में जिक्र है कि वो हर रोज़ नई शान से जाहिर होता है। अब दोस्तों इसी टॉपिक से रिलेटेड जो मैं आपको बात बताने वाला हूं, अगर आपने वो सही तरीके से समझ ली from the core of your heart, तो आई कैन गारंटी आप ना सिर्फ अपने वजूद की हकीकत को जान पाएंगे बल्कि इस दुनिया में ज़रूर कामयाब होंगे, and even in the world after. ये वो अजीम फ़लसफ़ा है, ये कुरान मजीद का वो ग्रेट मैसेज है जिसके ऊपर पूरे वेस्ट ने अपनी सेल्फ हेल्प की इंडस्ट्री की बुनियादें खड़ी की हुई हैं। वो कॉन्सेप्ट ये है कि जो ज़माने खालिस मैंने आपको बताया ना, प्योर ड्यूरेशन, वो ज़माने मुतसलसल से आज़ाद है, यानी कि सीरियल टाइम से ऊपर है। इसीलिए ज़िंदगी का हर लम्हा, हर लहजा तख्लीकी है और तख्लीकी फ़ेल मुकम्मल आज़ाद होता है। Iqbal के मुताबिक ज़िंदगी सर ता सर इख्तियार है। Iqbal शऊर इंसानी की वारदात की तरह कायनात को भी एक आज़ाद और तख्लीकी हरकत तसव्वुर करते हैं कि अकॉर्डिंग टू मॉडर्न फिजिक्स हर चीज़ हरकत में है। इसीलिए कायनात अगरचा देखने में अशिया का मजमुआ है, मगर हकीकत में ना कोई ठोस जिस्म है ना खला में वाक़े। वो शय नहीं है, वो अमल है।
ये जो प्योर ड्यूरेशन है ज़माने खालिस, इसकी हकीकत का इन्हिसार ही शऊर या खुदी पर है। लिहाजा जिंदा वही है जो मैं हूं कह सके। ये जो आई एमनेस का कॉन्सेप्ट है ना दोस्तों, ये बहुत ही बुलंद नजरिया है। अब ये तो हो गई दोस्तों मैटर की बात। इसके बाद Iqbal साहब बढ़ते हैं लाइफ और कॉन्शियसनेस की जानिब। Iqbal के मुताबिक शऊर हयात ही का मज़हर है और जूं जूं इंसान अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ता है, शऊर इसके सफ़र में रोशनी की तरह रहबरी करता है। शऊर को आप लिमिटेड नहीं कर सकते, उसकी कोई हुदूद नहीं बता सकते। वो कभी सिमट जाता है और कभी फैल जाता है। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है ना, जिसके ऊपर इस चैप्टर की फाउंडेशन खड़ी हुई है, वो ये है कि ये ख्याल करना कि शऊर हमारे मादी अमाल मुतय्यन करते हैं, गोया खुद इसकी इंडिपेंडेंस का इनकार है, यानी कि शऊर की इंडिपेंडेंस। इस एतबार से शऊर रूहानी उसूल की एक सूरत है और यही वो रिलीजियस और mystic experience है जो फिजिकल साइंसेज ना मेजर कर सकती हैं और ना एक्सपीरियंस कर सकती हैं। इसी आर्गुमेंट को आगे ले जाके Iqbal एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट बात करते हैं कि ये जो फिजिकल साइंसेज हैं, चाहे वो फिजिक्स हो, बायोलॉजी हो या साइकोलॉजी हो, ये अलहदा अलहदा अज्जा के बारे में अलहदा अलहदा तसव्वुरात हैं जिनका आपस में कोई वास्ता नहीं, कोई एसोसिएशन नहीं, जबकि मजहब पूरी की पूरी हकीकत का तलबगार है। Thus, religion which demands the whole of reality and for this reason must occupy a central place in any synthesis of all the data of human experience. लिहाजा इस बारे में आलम महसूस से हासिल करदा मालूमात को हमें मरकजी जगह देनी चाहिए। अब अगर आप इन सब कॉन्सेप्ट्स को कंसोलिडेट करके देखें तो Iqbal साहब अपने केस को मजीद मजबूत कर रहे हैं और यही है Religious experience का intellectual test. Iqbal साहब का ये जो lecture है, इसकी बॉटम लाइन ये है कि जो अल्टीमेट रियलिटी है, जिसको Iqbal साहब खुदा कहते हैं, वो दरअसल खुदी की ताबीर है। इसका ये मतलब बिल्कुल नहीं कि आप खुदा को इंसान की अना की क्वालिटी से एसोसिएट कर रहे हैं। इसका मकसद सिर्फ ये है कि इंसान की ज़िंदगी एक ऐसा फेल है जो उसकी सारी एनर्जीज को सपोर्ट करके, चैनलाइज करके, एक डायरेक्शन में लगा के एक वहदत पर, एक यूनिटी की तरफ डायरेक्ट करता है। जब इंसान अकल की ऐनक से फितरत को देखता है तो उसकी सारी जद्दोजहद बिलाखिर वजूदियत पर जाकर ख़त्म होती है। और ये जो हमारा वजदान है, हमारी इंट्यूशन है, ये ही हमें अल्टीमेट रियलिटी की हकीकत तक पहुंचाती है, बजाय इसके कि हमारा इल्म, हमारी नॉलेज लिमिटेड है। और आखिर में Iqbal साहब कहते हैं कि फ़लसफ़ा दूर से हकीकत का मुशाहिदा करता है, लेकिन जो दीन है, जो मज़हब है, वो रियलिटी से बहुत ही क्लोज कॉन्टैक्ट रखता है। और इस रियलिटी को सही तरह समझने के लिए मज़हब सहारा लेता है दुआ का, वो दुआ जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होंठों पर आखिरी दम तक रही। सो अजीज़ान मन, ये तो था हमारा आज का lecture. शायद कुछ लोगों के लिए इसके कॉन्सेप्ट्स थोड़े से मुश्किल हों। आप सुकून से ये वीडियो दोबारा देखिएगा, आहिस्ता आहिस्ता आपको सब चीज़ें समझ आनी शुरू हो जाएंगी। इस किताब का जो अगला चैप्टर है वो शायद इस बुक का सबसे कंट्रोवर्शियल चैप्टर है। इसके बारे में हम लोग बात करेंगे very soon. Till then keep on subscribing to Book Buddy और इस वीडियो को लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा।